हेलो फेंस स्वागत आपका नॉलेज्ट टॉपकिंग पे तो आज हम नेक्स्ट कोशन देखने वाले हैं जैसा कि दो पार्ट आप लोग देख चुके हैं एन आटोमी का मैंने आप लोग के लिए सुरू किया जो कि ये नम के लिए स्पेशल है ठीक है इसमें जो एनम स्टीशं लिए ठीक हैं जो समणकार हुआ और समॉन आकार करती तो इससे क्या होता है से टीशू का निर्मन हुआ अब Ц женщ scope का निर्मन हुआ सिस्टेम का निर्मोन होता है सिस्टेमि बनता है चैले अगरास करद सरदर नुऩा उनके कारियों के अधार, कि आधार पर कितने भायों में भीभाजित किया गया है , उताक यानी टी्सू को उसके अधार 59 वहाजित की ज़ना होता है है उनके कार्यों काधर पर कितने भागों विभाजित किया गया तो अपको फिरस्ट ओप्सन है 2 V है आपका 3 और C है आपका 4 और D है आपका एक तो इसका तो । इपको पता है तो दो आपको कमेंट में लिखीए हुआ है तो क्या हूगा पहलाँ उपकला उता इसमेश कर दी सू और आप 197 निर्वार टी आपको 5 चारोज़ में प्रकार हैं तो इसको कई देखेंगे पहले इतना आप याद रखेएंगा चीलिए नक्षट लिए डगत्ते हैं कौन उतकते हैं कोन सा उतक चरीर के मुंक्त सतओं और गुहाऊ यह जो गुहा होता है जिसमें आपका एल्जिणी होग तीशू ऑगाfish तीशू आपका एरियोलर टीशू ती उसका प्रोटेक्शन यानि रख्षा परदन करना भी है आपका सिक्रेशन यानि श्रवन का कारी करना भी सört क्या है अगर आपको पता है तेंगे नहीं पता था मास्का बताएंगे उदिए Emm Travis rib कर भी परदन करता है उनलगें इसका स्हरली करते हैं वह स्पष्ट शेयर है बिलकुल आज्ससर स्टाइब लेते हैं किस टिसू के कोशिका में एक ही परत पाय जाती है वह साथ टिसू है यह उतक है जिसकी कोशिकाओं में एक ही परत पाय जाती फर्स्ट आपका है connective tissue यानि स्योजी उतक, epithelial tissue यानि उपकलाट उतक, आपका elastic tissue और D आपका adipose tissue इन सम्में सही कौन सा आपको इसका answer बताना है तो देखे इसका सही answer जो होगा, वो क्या होगा तो epithelial tissue होता, वो कोशी का का सिर्फ एक ही परत पाया जाता, इसमें layer नहीं पाई जाती है चले next question देखते हैं, next है आपका epithelial tissue कितने परकार के होते हैं, आपका epithelial tissue है वो कितने परकार के होते हैं first है आपका, 2, B है आपका, 4, C है आपका, 3, D है आपका, 1, तो देखे epithelial tissue जो होते हैं, वो आपके दो परकार के होते हैं आपका epithelial tissue कितने होते हैं, दो परकाई इसका सही answer कौन सा है, इसका सही answer आपका A है, यानि 2 गति सिंपल एपिथिलियल टीशू और स्टेडिफाइड इप दिया है नेस्ट देखते हैं तो इसको देखते हैं तो आपको यादल नेश्ट को सन देखते हैं नेस्ट आपका टीसु देस्ट के चारों परकार हैं यह आपका कोसन आपको निचे आपको कोसन आंसर करना है देखें परले कोसन समझ देखें डेस जो है टीसू के चारो परकार है simple squamous epithelium tissue simple quidal epithelium tissue simple columnar epithelium tissue और फोर्द आपका cilluted simple epithelium tissue ये चारो जो है वो किसके परकार है तो इसका सही अंसर जो होगा वो क्या होगा पहले देख लिजिए इसका आपका पहला option है simple epithelium tissue तो यह चारो परकार किसको होगा प्रसक्राइल कोगने सिंपल इपिथिलियम DENNIS अच्छे से याद कर लेजिए कि इसमें आपको बोडी पाइट बना होता है आप लोग भी जोन रहे टीसू से बना होगा तो टीसू का कहां पाज़ेता उसका नौम आपको याद रहनों बहुत है और कभी आपको कथन करने किसी एक जोम्मा को आपको यह साथ दे सकता कि इसका पर यह और आप लोगों को यह पीडिया भी मिलेगा जब आप लोगों के लिए इस्पेशल टेलिग्राम लिंक बनेगा तब अभी नहीं अभी आप यूट्यूब पे देखके पर सकते हैं चले इसका सही अंसर क्या हो गया तो इसका सही आउनसर आपका हो गया एक नमर अगरिए नहीं आपका आपका बलाड एबं लींप वेसल में बलाड अबें लिंब वेसल में पाया जाता है या नहीं तो सब्सक्राइब च्छर्ड तो क्या होता है तो पहले हम आपको कि आपको अपुष्वेशक का आपको पिक्चर दिखा देते हैं। तो आप यह पिक्चर दो सकते हैं यह आपका सिंपर स्पआमस इपी क्थिलियम टीसु का पिक्चर हैंbor क्या परकी बिंद डेकर मिलीस स्मझे भज़कि चुटिवा इससे की पाया झाता है तो यह क्या है इसके दवर आपका किसका बना हुआ हुआ बना हुआ रहा हुआ तो आपने सिंपल सेप्षियम तीसू देख लिया है अब आगे इसमें दखते हैं कि इसका कुछ और पॉइंट है इसका मुख्य पॉइंट में और देख लेते हैं कि यह दो नहीं को आप याद रखिए यह को कॉलूमनार एपी थीलियाम टीसू को बता किसका सही एंसर को हुए किद्नी की नालिका का निर्मन नालिका को निर्मन करते हैं करती है तो इसका पता है तयाप किजिए अनसर है किटनी कीनलिका निर्मन करती है श Ens इसका पता है वह किस परकार से दिखते हैं यह कैस परकार से होते हैं तो आप देख सकते यह आपका kvital epithelium tissue है इसमें क्या होता यह घंळाकार होती है और इसके बुझाइन होती हो क्या होता है आपसमें समान होती है एक दूस्तिया से क्या होती है बेस्मेन पर भी चिपकी हुई योनि सटी हुई रहती है इसका अकार कैसा होता घनाकार होता और इसके सभी बजाएं एक समान होती है यह आपका कुवाइडल एपिथिलियाम टीशू है नेक्स्ट अब देखते हैं आगे आपका कोशन है अहार नाल की नलीकाओं के भित्री दिवारों पर था जाते हैं जो आपका अहार नाल की में एलिमेंट्री कानाल है उसकी दिवार पर कंसा टीशू पाइब फर्स्ट आपका अप्शन है simple columnar epithelium tissue B. simple squamous epithelium tissue C. simple quadral epithelium tissue D. आपका none तो देखिए आपका अहार नाल पे जो पाया जेता है वो आपका कॉन से पाया जेता है तो वो आपका columnar पाया जेता है कॉन से पाया जेता है columnar tissue आपका इसका सही answer कौन हो जाएगा A. simple columnar epithelium tissue B. उसको भी देख रहते हैं B. तो आप देख सकते हैं यह आपका है shoe columnar इसमें क्या होता है इसकी भुजा जो है B. ऐस्तम के समान होती है ऑर रेगधे क्या होती है सरफी हुई रहती की देख सकते हैं और रेगधे 0-2 रहे ए तो जो होती है आपका जो है एलमेंटरी कनाल में पाया जाता है यह आपका क्या कोलूम्नार एपिथिलियम टीशु है तो आगे का कोश्चन आप देखते हैं है अहार नाला की दिवार पर पर पायए जोने बाली रोसी मिल में सिंपल स्क्राइबड स् tua रुप अपना प्रकर है क्यो Baptist तो आपको इसका बनाता है वो आपका कोलूम्नार य。 एसका सही एंसर क्या हो जगा चुस्ओ नेक्ट क्वेशन आपका है फिलेपीन नलिका तो स्टॉल्स।is फिलेटेड तो आप इसको भी देख लिए किस परकार के होते हैं कि यह आपका है सिंपल यह सिलेटेड सिंपल इपिथिलियम टीशु देख सकते हैं इसमें क्या होता है जो कि आपका फिलेपियन ट्यूप में जो पाज़ता यह अंडे को आगे बर होने में मदद करता है यह आपका सिलिया यह आपका है सिलेटेड इपिथिलियम टीशु तो यह आज का कोशन इतना ही तो नेक्स्ट वीडियो में फिर आगे देखते हैं